Hello everyone, welcome to taste of India. ये ओल है, इसे जमीकंद, सूरन या तो यैम भी कहते हैं।
ओल को वेजिटेबल मार्केट में देखकर भी बहुत सारे लोग लेते नहीं हैं, क्योंकि या तो इसके बनाने के तरीके की जानकारी नहीं होती या तो इसके फ़ायदों के बारे में नहीं पता होता है। ओल के बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं जिनकी जानकारी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, कृपया चेक ज़रूर करें, क्योंकि जानेंगे तो कहेंगे काश पहले पता होता।
बिहार में ओल का काफ़ी प्रचलन है, इससे भरता यानी Chokha बनता है, पर आज मैं करी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ।
ओल में एक डाउट होता है कि इसका नेचर इचिंग होता है, पर मैं आज कुछ टिप्स बताऊंगी जिससे इसका इचिंग नेचर खत्म हो जाएगा और सब्जी काफ़ी डिलीशियस बनेगी, बिल्कुल नॉनवेज का मजा देगी। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर से करें, फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कर लें। चैनल पर नए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो सब्सक्राइब ज़रूर से करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें। चलिए अब ओल की टेस्टी सी रेसिपी शेयर करती हूँ आपसे।
ये आधा केजी ओल है जिसे छीलकर दो भाग में कट कर लिया है मैंने। ओल को लेकर पहले टिप ये है कि मार्केट से जब भी ओल लें तो चेक कर लें कि अंदर से लाइट कलर का हो, क्योंकि डार्क कलर के ओल से ही खुजली होती है। दूसरी टिप इसके उबालने के तरीके में है। इसके लिए ये अमरूद यानी कि गुआवा का पत्ता लिया है मैंने। प्रेशर कुकर में ओल के कट किए हुए टुकड़े डालें, अमरूद के 6 से 7 पत्ते धोकर डालें और 1.5 कप पानी डालकर आंच पर चढ़ाएं। लिड लगाकर एक विसल आने दें। विसल आ जाए तो आंच बंद कर दें। खुद ब खुद स्टीम निकल जाने दें और ओल को पानी से निकालकर अलग रख लें। कभी कभी सूरन में एक अजीब सी स्मेल होती है, अमरूद के पत्तों के साथ उबालने से वो स्मेल निकल जाती है। दूसरा, खाते समय इस तरीके से उबालने से मुंह में खुजली भी नहीं होती है। उबले हुए सूरन को 1 से 1.5 इंच के टुकड़ों में कट करें और मसाले की तैयारी करें। इसके लिए लें 2 इंच का टुकड़ा अदरक का और 8 से 10 लहसुन की कलियां। अब एक मसाला प्रिपेयर करना है। इसके लिए एक बोल लें और इसमें हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, 2 टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, चौथाई टेबल स्पून जीरा पाउडर, 2 पिंच काली मिर्च और 2 पिंच हींग डालें। इसमें 4 टेबलस्पून पानी डालें और घोल लें। साथ में ये लहसुन अदरक का पेस्ट है और 4 मीडियम साइज के प्याज हैं। इन्हें पतला और लंबे स्लाइसेस में कट करके रखें। इस सब्जी में प्याज को बारीक कट ना करें क्योंकि इसकी ग्रेवी अलग टाइप से तैयार करना है, जो मैं आगे बताऊंगी। एक कढ़ाई को आंच पर चढ़ाकर 2 टेबलस्पून सरसों तेल डालें। तेल गर्म हो जाए तो चौथाई टेबलस्पून साबुत जीरा डालकर उबालें और कट किए हुए ओल के पीसेस डालें। चौथाई टेबलस्पून नमक डाल दें। इससे नमक ओल के पीसेस में आ जाएगा। इसे तेज आंच पर 3 से 4 मिनट तक फ्राई करें, जिससे इस पर एक क्रिस्प और पिंक सी लेयर आ जाए जो सब्जी का स्वाद बढ़ाएगी। क्रिस्प हो गए हैं सारे ओल के पीसेस तो निकाल लें।
कढ़ाई में तेल बढ़ाकर 5 चम्मच कर लें। तेल गर्म हो जाए तो हाफ टेबलस्पून साबुत जीरा डालें। साथ में 4 लौंग, 1 दालचीनी का टुकड़ा, 1 साबुत लाल मिर्च, 5 से 6 काली मिर्च, 2 छोटी इलायची, 1 बड़ी इलायची छील कर लें और 1 तेज पत्ता लें। जीरा के साथ डालें और खड़ा मसाला को आधा मिनट फ्राई करें, तभी इसका अरोमा ग्रेवी में इन्फ्यूज होकर फ्लेवर को बढ़ाएगा। अनियन के स्लाइसेस डालें। इसमें अभी नमक नहीं डालें, नहीं तो प्याज पानी छोड़ देगा। तेज आंच पर प्याज को लगातार से चलाते हुए इस तरीके से पिंक होने तक फ्राई करें। इससे करी में सोंधी सी खुशबू आएगी। प्याज फ्राई हो चुका है, इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालें।
प्याज को धीमी आंच पर रखेंगे तो प्याज गल तो जाएगा, पर एक अर्दम फ्लेवर जो Ol Ki Sabji में चाहिए वो नहीं आ पाएगा। इसलिए जब भी प्याज को फ्राई करें इसमें तो आंच तेज रखें, पर लहसुन अदरक को मीडियम फ्लेम पर इस तरीके से तेल के छूटने तक पकाएं। और यहाँ पर हाफ टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालें। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को मसाले के साथ घोला नहीं था मैंने, क्योंकि यहाँ पर डालने से कलर सब्जी का अच्छा आता है। घोला हुआ सारा मसाला डालें और मीडियम फ्लेम पर लगातार से तेल के छूटने तक पकाएं।
इस मसाले से भूनते हुए तेल छूटने लग गया है तो मसाले वाली कटोरी में ही 2 चम्मच पानी डाला है मैंने और इसमें डाल दिया है। वापस से मीडियम फ्लेम पर भूनें, जिससे ग्रेवी काफ़ी अच्छी और लबाबदार बनेगी।
मसाला भुन चुका है और तेल छोड़ रहा है। यहाँ पर फ्राई किए हुए ओल के पीसेस डालें और हाफ टेबलस्पून देसी घी डाल दें। इससे फ्लेवर काफ़ी इन्हेंस होता है। जितनी ग्रेवी आपको रखनी है उसके अकॉर्डिंगली पानी डाल दें। स्वादानुसार नमक अब डालें। चौथाई टेबलस्पून गरम मसाला डालें, मिला दें और ढक दें। 5 से 7 मिनट तक धीमी आंच पर पका लें। 5 मिनट हो गया है, लिड हटाकर चेक करें। काफ़ी अच्छा कोरमा रिलीज़ हुआ है और ग्रेवी काफ़ी लदबदी और लबाबदार बनी है, चटपटी दिख रही है। रोटी, चावल, पराठे और पूड़ी के साथ भी खाई जाती है ये Ol Ki Sabji. आप भी सारे टिप्स को फॉलो करें और ओल की ये टेस्टी सी सब्जी बनाएं और कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं आपकी सब्जी कैसी बनी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करें।
Thank you, take care and bye bye.